हेलो फ्रेंज वेलकम टेट 24 नॉलेजे ओफिशल यूट्यूब चैनल आज के इस वीडो में हम बात करेंगे भारतिय खाद निगम फूड कॉर्परेशन ऑफ इंडिया की न्यू रिकुर्मेंट नॉटिफिकेशन के एक्जाम पैटर्न के बारे में इसके सेलेक्शन प्रोसेस के बारे में और इसके सेलेक्श के बारे में तो फ्रेंज से यहां पर जिस नॉटिफिकेशन के बारे में हम बात करने वाले हैं यह है आपके कैटिगरी 3 फ्रेंज से यहां पर जो यह नॉटिफिकेशन है यह फ्रेंज से आपको मिल जाएगा वीडियो डिस्क्रिप्शन में जॉबरास्ता.com पर वहाँ पर जाकर आप इसकी डेटेल्स को चैक आउट कर सकते हैं 5043 पोस्ट यहां पर आपकी जारी की गई है और इसमें फ्रेंज जो नॉटिफिकेशन है यह फ्रेंज से जारी हुआ है आपके एम्पलोमेंट निउस्पेपर मिन्स रोजगार समाचार में जल्दी ही फ्रेंज आपको इसका जो अपडेट है इसकी ओफिशल वेबसाइट पर देखने को मिलेगा तब तक के लिए फैंस आप जोबरासा.com पर जाकर इसकी डेटेल्स को चैक आउट कर सकते हैं और बात करेंगे यहां पर इसके एक्जाम पेटर्न और सेलेक्शन प्रोसेस के बारे में और इससे वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करें शेयर करें लाइक करें जिससे आपको आने वाली सारी अप्डेट्स मिल सकें तो यहां पर देखें फ्रेंस यह इसका ओफिशल नॉटिफिकेशन है एम्प्लोमेंट निउस्पेपर में एटाइजमें जानकीबात करें तो यहाँ पर 989 पोस्ट है एस्ट जॉट में आपके यहाँ पर 768 पोस्ट है वेस्ट जॉट में वाहई से 713 पोस्ट है और एन यूट में फ्रेंज से आपके 18 test 175 पोस्ट आपकी निकाली गई है जो कि JE के लिए 109 के लिए और AG3 के लिए आपकी वेकैंसि रहती हैं एज लिमिट फैंस 182022 को काउंट होगा जे के लिए 26 साल इस्टैनों के लिए 25 साल और एजी 3 हिंदी के लिए 28 साल और एजी 3 की बागी अधर पोस्ट जनरल अकाउंट टेकनिकल डिपोर्ट के लिए 27 साल आपकी अपर एज यहां पर रहेगी बात करें अगर इसकी क सब्सक्राइब कर सकते हैं एक साल के एक्सपीरिंस के साथ आप इसमें आविदन कर पाएंगे इस सेनों में फ्रेंट से डिग्री और साथ में स्पीड मांगी गई है 40 वर परमेट इंग्लिश में और 80 वर परमेट आपकी शॉर्ट हैंड में एजी 3 जनरल के लिए फैंसे ग इसमें फ्रेंट से डिग्री हिंदी एजे में सब्जेक्ट आपके पास होनी चाहिए और वाइस और साथ कम से कम एक साल के डूरेशन का आपके पास होना जरूरी है तो आप इसमें एपलीगेबल होते हैं अपलाय करने के लिए अब यहाँ पर जो यह वेकैंसी हैं उनमें आप एक ही जौन के लिए और एक ही पोस्ट के लिए आविदन कर सकते हैं अपने एकोर्डिंग जो भी पोस्ट के लिए आप आप। कर पाएंगे अब friends बात करते हैं देखिए इसके exam better और इसके selection procedure के बारे में जो की main point है इस वीडियो का तो यहाँ पर देखिए friends सबसे पहले आपका selection process होगा इसमें दो phases होंगी phase 1 और phase 2 अब सबसे पहले phase 1 की बात कर लेते हैं तो phase 1 होगा friends या आपका online exam होगा English language के 25 Quesn 25 मार्च के होंगे 15 मिनट की डोडेशन रहेगी reasoning ability के 25 कोशन 25 मार्च के 15 मिनट की डोडेशन है numerical Attitude के भी 25 कोशन 25 मार्च के 15 मिनट का समय आपको मिलेगा और general studies के 35 मार्च के 15 मिनट का समय आपको मिलेगा अगर general studies में बात करें तो से हिस्टी जगोराफी एकनोमी जंडर्ल साइंस 8 एसे economics गें इसे मुनं सब्सक्राइव में सब्सक्राइब को मैंस को समील और आफको फेज सु अब फेज 2 में पेपर ऑब 2 पेपर होvan इसके बारे में आपको बताये गया है अगर देख सीविल के लिए याइ व्लडे करते हैं तौफ टेपर फ़गा के और दोनों ही single sitting में आपका होने वाला है, इस 10-0 के लिए paper 3 आपका only यहां पर conduct किया जाएगा, AG3 जनरल के लिए फैंस में only आपका paper 1 होगा, AG3 अकाउंट के लिए paper 1 and paper 2 होगा, AG3 टेखनिकल के लिए paper 1 and paper 2 आपका होने वाला है, इसके लावा जो other port है, डिपोर्ट की इसमें paper 1 होगा, और इसके लावा हिंदी में paper 1 and paper 2 होगा, अब जो आपसे कहा गया है paper 1, paper 2 और paper 3, जिन-जिन post के लिए आवेदन करना चाहते हैं, माली जब इस 10-0 के लिए आवेदन करते हैं, अब paper 1 में friends, यहाँ पर एक सो बीस multiple choice questions होंगे, एक सो बीस marks के 90 minute का समय मिलेगा, इसके लावा friends, जो paper 2 होगा, वो post specific होगा, जैसे आपका यहाँ पर AG3 हिंदी में paper 2 है, इसके लावा फैंस आपका JE में है, इसके लावा फैंस से यहाँ पर आपका नीचे आएंगे, तो AG3 अकाउंट में है, टेकनिकल में है, तो इसमें जो भी आपका यहाँ पर paper 2 होने वाला है, यह 60 questions होंगे, और 120 marks का होगा, 60 minute का समय आपको मिलेगा, इसके लावा फैंस से यहाँ पर paper 3, इसमें 120 MCQ होंगे, और आपका यहाँ पर 120 marks का होगा, 90 minute का समय मिलेगा, नेगेटिव मार्किंग फैंस यहाँ पर 1 फोर्ट की रहेगी, अब यह तो हो गया, इसके बारे में कि paper 1, paper 2, paper 3 में क्या क्या होगा, अब paper 1 में आपसे जो questions पूछे जाएंगे, उसमें देखिया आपके English Language, जो कि 25 कोशन होंगे, 25 marks के 20 मिनट का समय मिलेगा, Reasoning Ability के 25 कोशन, 25 marks के 20 मिनट का समय मिलेगा, Numerical Appetude के भी 25 कोशन, 25 marks के 20 मिनट का समय आपको यहाँ मिलेगा, General Studies के फैंस प्रेंस प्रेंस के 45 कोशन होंगे, General Science के फैंस से 10 कोशन होंगे, Current Affairs के 5 कोशन और Computer Awareness के 5 कोशन आपके होंगे, और इसके लिए 30 मिनट का समय आपको मिलता है, Overall 120 कोशन, 120 marks के 90 मिनट का आपको यहाँ पर समय मिलेगा, अब यहाँ पर फैंस जो Paper 2 जिन के लिए होने वाला है, इसके बारे में आपको बताया गया है, जिसमें 60 Multiple Choice Questions आपके यहाँ पर होंगे, अब इसमें यहाँ पर देख सकते हैं, कि आपकी जो Subjects हैं, उसके According, आपकी जो Questions हैं, वो आपको यहाँ पर दिये गए हैं, कि क्या क्या आपका यहाँ पर पूछ जाएगा, इसके बार फ्रेंज, जैसे साथ Multiple Choice Questions है, Civil Engineering में, यहाँ फिर साथ Multiple Choice Questions आपके Commerce से रिलेटेड हैं, साथ Multiple Choice को आपके यहाँ पर Agriculture, Botany, Geology से रिलेटेड हैं, और साथ Multiple Choice Questions आपके जनरल नॉलेज, जो कि फ्रेंज से Hindi Literature, तो फ्रेंसे एंगे साथ में से यहां पर इसका जो स्लेबश है वो भी आपको बताया गया हैं जैसे जूनियर इंजिनियर सिंवल इंजरिंग के लिए जो पोस्ट कोड अ है इसमें क्या friends आपके topics रहेंगे उसकी जानकारी आपको यहाँ पर दी गई है इसके बार friends आप इस साइड में आएंगे तो friends यहाँ पर देखिए आपको जो other post है junior engineer electrical mechanical की post भी इसका syllabus दिया गया है assistant grade थी account का भी आपको syllabus दिया गया है तो steno का form fill करते हैं तो आपको paper 3 की तयारी करनी होगी इसमें रेखिए 120 multiple choice questions आपके होंगे इसमें general English के friends 30 questions 30 marks के 25 minutes का सामय मिलेगा general awareness के 30 questions 30 marks के 20 minutes का सामय मिलेगा general intelligence के भी 30 questions 30 marks के 25 minutes का सामय मिलेगा और computer awareness के इसके 30 questions होंगे 30 marks के 20 minutes का समय आपको मिलेगा Phase 1 सभी के लिए common है, जो कि आपको qualify करना होगा, उसको qualify करने के बड़ फेस 2 में बुलाई जाएगा, जिसके पेपर 1, पेपर 2 और पेपर 3 है, जिसके बारे मैं आपको बता दिया है, इस post के लिए सिर्क पेपर 1 है, तो पेपर 1 की तयारी करनी है, पेपर 1, पेपर 2 है, तो यहाँ पर जैसा मैं आपको वीडियो के स्टार्टिंग में कहा, इसकी जो स्टार्टिंग डेट है, वो 6-9-2022 रहेगी, 6-7-2022 से 5-2-2022 तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं, साथ में फेंसे यहाँ पर देखिया, एप्लिकेशन फीस 500 रुपे है, जो कि जनर्रल OBC के मेल केंडेट को देनी होगी, अगर आप रिजर्व केंडेट है, SCST, PH केंडेट है, या फिर वोमन केंडेट है, किसी भी कैटेगरी की, तो आपको यहाँ पर कोई भी फीस पे करने की ज़र्त नहीं है, तो यह फ्रेंस इनो डॉटिकेशन है, इसकी जो LPT कंडिशन है, वो आप चेक कर सकते हैं, और जैसा मैंने कहा फ्रेंस से वीडियो के स्टार्टिंग में, कि आपको जो यह डेटेल्स हैं, यह फ्रेंस से अभी आपको देखने को मिलेंगी, jobrasa.com पर, वहाँ पर जाकर आप इसकी डेटेल्स को चेक आउट कर सकते हैं, अगर आप अपलाई कर सकते ह अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया है, आप चाहते हैं, ऐसे ही रेगलर अपडेट्स आपको लगातार मिल सकें, तो लाइक सब्सक्राइब एंचे जरूर कीजिए, और बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रही हमारे साथ, देखते रही हमारा यूटीब चनल अरास थाइक पूर वाचिए.